Hello students, welcome to Toppers Talk. आज है डेट 9 मई 2020। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि 9 मई 2020 से आपके सभी एग्जाम्स में करंट अफेयर्स से रिलेटेड कौन-कौन से क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो पेपर पेन ऑन कर लीजिए और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को नोट डाउन करते चलिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज की आपकी पहली अपडेट है, किस राज्य सरकार द्वारा समस्त कारखानों और विनिर्माण उद्योगों हेतु कतिपय श्रम विधियों से अस्थायी छूट अध्यादेश 2020 लाया गया है। आपके ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार या हरियाणा। ठीक है, आपका राइट ऑप्शन है उत्तर प्रदेश। देखिए, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा तीन सालों के लिए प्रदेश में लागू सारे लेबर लॉज या श्रमिक कानूनों को निलंबित करने का फैसला किया गया है। देखिए, क्यों किया गया है? क्योंकि अभी फ़िलहाल क्या हो रहा है, कोरोना के चलते सभी अर्थव्यवस्थाओं में डाउनफॉल की स्थिति या मंदी की स्थिति चल रही है, जिसके कारण विदेशी कंपनियां को लुभाने के लिए अपनी राज्य राज्य में सरकारें क्या कर रही हैं, इस तरीके की ढील दे रही हैं। इससे पहले मध्य प्रदेश सरकार ने भी, जिसमें सीएम शिवराज सिंह चौहान जी हैं, उन्होंने भी लेबर लॉज में शिथिलता दी है और मध्य प्रदेश में बहत्तर घंटों तक आप एक हफ्ते में लेबर से या श्रमिक से काम करा सकते हैं, ऐसा उन्होंने लेबर लॉ में परिवर्तन किया है। ठीक है, <clears throat> माफ़ी चाहूँगा। देखिए, अब आप कोष्टक में देखिए नीचे उत्तर प्रदेश की बात आई है तो राजधानी है लखनऊ, सीएम है योगी आदित्यनाथ और राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक द्वारा भारत को कितना लोन दिए जाने की मंजूरी दी गई है? पच्चीस सौ करोड़, अड़तीस सौ करोड़, छप्पन सौ करोड़ या आठ हज़ार करोड़ रुपए। ठीक है, देखिए इसका राइट ऑप्शन है अड़तीस सौ करोड़ रुपए। अभी हाल ही में Asian infrastructure investment bank A I I B ने कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए भारत को 500 मिलियन डॉलर्स अमेरिकी डॉलर्स के कर्ज की मंजूरी दी है। देखिए, ए आई आई बी ने हाल ही में एक फंड भी बनाया है, कोविड नाइन्टीन रिकवरी फंड बनाया है, जिसके का जिससे वो क्या करेंगे, कोरोना के प्रकोप को झेल रहे देशों को वित्तीय सहायता इससे दी जाएगी। इसके शुरुआती आकार कितना रखा गया है, पाँच से दस बिलियन डॉलर्स। ठीक है, देखिए अब नीचे बॉक्स में आइए, A I I B full form आपको याद हो गया होगा, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक। देखिए इसका मुख्यालय है बीजिंग, चीन में, और स्थापना हुई थी 2016 में। सदस्य हैं इसके अठहत्तर। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विष्णु सेंद्रा पर्व इनमें से किस राज्य के आदिवासी समुदाय द्वारा मनाया जाता है? आपके ऑप्शन है मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड या उत्तराखंड। ठीक है, इसमें राइट ऑप्शन है आपका झारखंड। देखिए झारखंड में और <clears throat> उसके अलावा उड़ीसा और पश्चिम बंगाल के आदिवासियों के द्वारा मुख्य रूप से मनाया जाता है। एक आदिवासियों द्वारा मनाया जाने वाला शिकार उत्सव है। इस टाइम पे वो लोग क्या करते हैं, जंगलों में जा कर के शिकार करते हैं। लेकिन लॉकडाउन के चलते यह बहुत प्रचलन में रहा है कि विष्णु सेंद्रा पर्व झारखंड में नहीं मनाया, जिसके कारण कि शिकार वहाँ पर नहीं किए गए। ठीक है, अब नीचे बॉक्स में देखिए झारखंड की बात आई है। झारखंड की राजधानी है रांची, सीएम है हेमंत सोरेन और राज्यपाल हैं द्रौपदी मुर्मू। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। आपकी नेक्स्ट अपडेट है, हाल ही में ईरान के, सॉरी माफ़ कीजिएगा, इराक के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? Mustafa Al Kadhimi, Mohammad Nasir Shah, Tayyab Al Qadir या आदिल अब्दुल महदी। देखिए आपका राइट ऑप्शन है मुस्तफ़ा अल कादेमी। देखिए अभी इराक में फ़िलहाल में क्या है, राजनीतिक उठापटक या राजनीतिक अस्थिरता कह लीजिए काफ़ी समय से चल रही है। पीएम पद पर वहाँ पर दस महीने, दस हफ्ते में ये तीसरी नियुक्ति की गई है। पहले दो पीएम बनाए गए थे, मोहम्मद अलावी और अदनान जुर्की, वो भी संसद का विश्वास मत वहाँ पर नहीं जीत पाए, जिसके कारण उन्हें इस्तीफा देना पड़ा। और अब्दुल मेहदी फिलहाल में वहाँ पर क्या थे, कार्यवाहक प्रधानमंत्री के तौर पर काम कर रहे थे। ठीक है, अब बात आई है इराक की, तो आप नीचे बॉक्स में देखिए, राजधानी है बगदाद, मुद्रा है ईरानियन दीनार, राष्ट्रपति हैं बरहम सालेह और प्रधानमंत्री जैसे कि बन गए हैं मुस्तफ़ा अल कादेमी। इतना आपको इस प्रश्न में से याद रखना है। ठीक है, आपकी नेक्स्ट अपडेट है, कोरोना महामारी से बचाव के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने कौन सा मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? योद्धा, आयुष कवच, कोरोना कवच या कोव यूपी। देखिए इसका राइट ऑप्शन है आयुष कवच। राज्य सरकार कोरोना महामारी से लड़ने के लिए अलग अलग उपाय कर रही हैं। इसी तारतम्य में सभी राज्य सरकारों ने अपनी अपनी स्टेट के लिए कोई ना कोई ऐप्स लॉन्च कर रहे हैं। इसी चलते यूपी में अभी आयुष कवच ऐप लॉन्च किया गया है। ठीक है, तो इसको आप याद रखेंगे। और इसमें आयुष कवच ऐप से क्या होगा, आयुर्वेद में मौजूद जड़ी बूटियों और चिकित्सा पद्धति की इसमें जानकारी दी गई है। ठीक है, और <clears throat> नीचे बॉक्स में देखिए आप, उत्तर प्रदेश की बात आई है तो राजधानी है लखनऊ, सीएम है योगी आदित्यनाथ और राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। इतना आपको इस प्रश्न में से याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में बनकर तैयार हुई कैलाश मानसरोवर यात्रा मार्ग सड़क का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? नरेंद्र मोदी, अमित शाह, नितिन गडकरी या राजनाथ सिंह। देखिए रक्षा मंत्री हैं हमारे राजनाथ सिंह, इनके द्वारा हाल ही में कैलाश मानसरोवर यात्रा मार्ग का उद्घाटन किया गया है। उन्होंने उद्घाटन करते वक्त बताया कि अभी मानसरोवर पहुँचने में लगभग दो से तीन सप्ताह का वक्त लगता था, परंतु इस मार्ग के बनने से लगभग 80 किलोमीटर लंबा ये मार्ग बना है। इस मार्ग के बनने से अब क्या है कि आसानी से वहाँ पर पहुँचा जा सकेगा और लगभग एक हफ्ते का ही समय अब इसमें लगेगा। ठीक है, तो किसने बनाया है इसे? बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने। ठीक है, इसको भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट अपडेट है आपकी, विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? छः मई, सात मई, आठ मई, नौ मई। ठीक है, इसका राइट ऑप्शन है आपका आठ मई। देखिए डॉक्टर हर्षवर्धन हमारे केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री हैं। इन्होंने विश्व रेड क्रॉस दिवस के अवसर पर इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी जो है के शताब्दी समारोह में भाग लिया। देखिए, शताब्दी समारोह कैसे, जो इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी है उसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन ट्वेंटी में। वास्तविकता में जो इंटरनेशनल रेड क्रॉस सोसाइटी है जो कि इसका मूल संस्थान है, उसकी स्थापना हुई थी 1863 में, जिसके संस्थापक थे हेनरी ड्यूनेंट। ठीक है, तो इस वर्ष एक्चुअल में शताब्दी समारोह इसका मनाया जा रहा है, तो आप इस क्वेश्चन को भी अच्छे से याद रखेंगे और रेड क्रॉस के बारे में और अधिक जानकारी इंडियन रेड क्रॉस के बारे में आप जुटा लेंगे। ठीक है, इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। आज की आपकी नेक्स्ट अपडेट है, हाल ही में चर्चा में रहा नेत्रावली वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? कर्नाटक में, गोवा में, महाराष्ट्र में या आंध्र प्रदेश में? ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन है गोवा में। देखिए, हाल ही में चर्चा में क्यों रहा है, गोवा के सीएम है प्रमोद सावंत, उन्होंने नेत्रावली वन्यजीव अभ्यारण्य में एक ब्लैक पैंथर की फोटो वायरल की है सोशल मीडिया पर और लिखा है कि गोवा समृद्ध वन्यजीवों की शानदार झलक। ठीक है, तो अब बात आई है गोवा की, तो गोवा की राजधानी है पणजी, सीएम है प्रमोद सावंत और राज्यपाल हैं सत्यपाल मलिक। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। देखिए, नेक्स्ट अपडेट है आपकी, हाल ही में भारतीय मौसम विज्ञान द्वारा किस स्थान हेतु पहली बार मौसम के पूर्वानुमान के आंकड़े जारी किए गए हैं? गिलगित, बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद या उपरोक्त सभी। इसमें आपका राइट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। देखिए, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने हाल ही में जो आंकड़े जारी किए हैं अभी मौसम संबंधित, उसमें उन्होंने इस बार गिलगित और बाल्टिस्तान के और मुजफ्फराबाद के, जो कि पा, पाकिस्तान ने अधिकृत कर रखा है लेकिन भारत का जो हिस्सा है उसके लिए भी आधिकारिक रूप से पहली बार आंकड़े जारी किए हैं। देखिए, अभी क्या हुआ था, विगत दिवसों में पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने गिलगित और बाल्टिस्तान में चुनाव की घोषणा की थी और भारत सरकार ने इस फैसले का कड़ा विरोध किया था और इसी सब के मद्देनज़र भारत के इस स्टैंड का कि पीओके भारत का हिस्सा है, यह कदम अब उठाया गया है। आपकी नेक्स्ट अपडेट है, विशाखापट्टनम गैस लीक हादसे की जांच हेतु एनजीटी द्वारा बनाई गई कमेटी की अध्यक्षता कौन करेंगे? B Seshasayee Reddy, V S S Somayajulu, Sita Ramamurthy या ए के वेंकट राय। देखिए, हाल ही में आपको याद होगा विशाखापट्टनम या वाइजैग में एलजी केमिकल्स में अभी गैस लीक हुई है, इस पर हमने कल भी चर्चा की थी।
अब उसके लिए एनजीटी ने क्या किया है, एलजी केमिकल्स के ऊपर 50 करोड़ रुपए अंतरिम राशि के तौर पे, मतलब शुरुआती तौर पे 50 करोड़ रुपए सरकार को जमा करने के आदेश दिए हैं। और उसी के साथ में बी शेषासन रेड्डी की अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई है, ठीक है। अब बात आई है एनजीटी की, तो एनजीटी का गठन कब हुआ था? 2010 में एनजीटी एक्ट आया था, उसी के अंतर्गत इसका गठन किया गया था, ठीक है। फुल फॉर्म होती है नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल, ठीक है। इसमें क्या किया जाता है, पर्यावरण से संबंधित जो मामले होते हैं उनको सुना जाता है और यह एक सिविल न्यायालय की शक्तियां प्राप्त संस्थान होता है। वैसे नेचुरल जस्टिस के आधार पर ये अधिकतर अपने फैसले करते हैं, ठीक है। अब बात आई है एनजीटी की, तो एनजीटी के अध्यक्ष वर्तमान में कौन है? आदर्श कुमार गोयल। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। देखिए अब चर्चा कर लेते हैं कल के प्रश्न पर जो आपको दिया गया था, वैशाख किस धर्म के अनुयायियों द्वारा मनाया जाने वाला एक त्यौहार है? देखिए वैशाख जो है बुद्ध धर्म के अनुयायियों द्वारा मनाया जाता है। हाल ही में क्या हुआ कि सांस्कृतिक मंत्रालय और इंटरनेशनल बुद्धिस्ट फाउंडेशन कन्फेडरेशन ने एक आभासी वर्चुअल कार्यक्रम प्रार्थना सभा आयोजित की थी, जिसमें प्रधानमंत्री मोदी भी शामिल हुए थे। और इसमें कुछ प्रार्थना समारोह जो कि बौद्ध संघों के हैं, लुम्बिनी, नेपाल, महाबोधि, बोधगया इत्यादि को लाइव भी दिखाया गया था, ठीक है। बुद्ध पूर्णिमा पर वैशाख दिवस भगवान बुद्ध के जन्म, बुद्धत्व की प्राप्ति और महापरिनिर्वाण, ठीक है, को की स्मृति में मनाया जाता है, ठीक है। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। देखिए आज के लिए आपका प्रश्न है, विश्व थैलेसीमिया दिवस कब मनाया जाता है? 6 मई, 7 मई, 8 मई या 9 मई? मैं आज आपसे फिर से एक बार कहूँगा कि जब भी आप कमेंट बॉक्स में अपना उत्तर लिखा करें तो उस उत्तर को विवरण सहित या डिटेल में लिखा करें, क्योंकि जो चीज़ें आप एक बार लिख देंगे वो चीज़ें आप फिर भूलेंगे नहीं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।